Welcome to the Prayagraj institute. Important video की श्रृंखला में आज हम लोग बात करेंगे जनसंख्या और नगरीकरण से संबंधित अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। हमारे सामने जो पहला प्रश्न है कि भारत की जनसंख्या के इतिहास में किस दशक में भारत में जनसंख्या वृद्धि की ऋणात्मक दर रिकॉर्ड की गई। ये प्रश्न थोड़ा सा बड़ा है, फिर से इसको देखिए। भारत की जनसंख्या के इतिहास में किस दशक में भारत में जनसंख्या वृद्धि की ऋणात्मक दर रिकॉर्ड की गई। इसका मतलब यह है कि भारत में जब से जनगणना हो रही है तब से लेकर आज तक वह डिकेड या वह दशक आपको बताना है जिसमें जिसमें जनसंख्या की वृद्धि जो है वो ऋणात्मक रही। ठीक, तो यहाँ पे आपका सही उत्तर है 1911 से 1921 वाला यह जो दशक था इसमें भारत की जनसंख्या वृद्धि जो है वो ऋणात्मक दर रही। ठीक, अगला प्रश्न, भारत के जनसंख्या इतिहास में 1901 से 1921 की अवधि को यहाँ पे खाली स्थान है के रूप में जाना जाता है। तो आपको बताना है कि भारत के जनसंख्या इतिहास में 1901 से लेकर 1921 की जो अवधि है उसको किस रूप में जानते हैं। तो ये कहलाता है गतिहीन चरण। क्या? गतिहीन चरण या स्टैग्नेंट फेज। तो भारत की जनसंख्या के इतिहास में 1901 से लेकर 1921 की जो अवधि है वो गतिहीन चरण या स्थिर जनसंख्या की अवधि के रूप में जाना जाता है। और ऐसा इसलिए क्योंकि इस अवधि के दौरान मृत्यु दर बहुत अधिक थी, जिसके लिए महामारी, दुर्भिक्ष एवं खाद्य पदार्थों का अभाव विशेष रूप से उत्तरदायी था। ठीक है, और अतः जन्म दर एवं मृत्यु दर का जो अंतर था वह कम था। प्रकृति वृद्धि दर जो थी वह न्यून होने के संकेत थे। तो जब जो नेचुरल जो नेचुरल पॉपुलेशन ग्रोथ है वह काफ़ी स्लो थी या काफ़ी कम थी, तो इसी वजह से 1901 से लेकर 1921 वाला जो टाइम पीरियड है उसको भारत के सेंसस के इतिहास में गतिहीन चरण के रूप में जानते हैं। अगला प्रश्न, एक शहर में सही सीमाओं के लिए भूमि का मापन खाली स्थान है द्वारा किया गया है। तो आपको बताना है कि किसी शहर में सही सीमाओं के लिए भूमि का मापन किसके द्वारा किया गया है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर सी, शहर सर्वेक्षण अधिकारियों के द्वारा। किनके द्वारा? शहर सर्वेक्षण अधिकारियों के द्वारा। तो एक शहर में सही सीमाओं के लिए भूमि का मापन शहर सर्वेक्षण अधिकारियों के द्वारा किया गया है। 2001 से 2011 के दशक के दौरान जनसंख्या की औसत वृद्धि दर क्या थी? ठीक है, तो आपको जो है जो औसत वृद्धि दर है 2001 से 2011 के दशक के दौरान वो आपको बताना है। तो यहाँ पे सही उत्तर है 17.64%। 17.64% यह जो है वो दस की औसत वृद्धि दर थी। कब? 2001 से लेकर 2011 के दौरान।
भारत के जनसंख्या इतिहास में किस अवधि को स्थिर अवस्था कहा जाता है? ये वाला प्रश्न जो है हम लोग देख भी चुके हैं, ठीक। तो ये थोड़ा सा मॉडिफाई करके जो है वही इंफॉर्मेशन आपसे पूछी जा रही है, ठीक। तो भारत के जनसंख्या इतिहास में किस अवधि को स्थिर अवस्था कहा जाता है? तो यह फेज है 1901 से 1921 वाला। क्या? 1901 से 1921 वाला। क्यों? क्योंकि इसमें जन्म दर और मृत्यु दर का जो अंतर था वो बहुत कम था और इस प्रकार जो प्राकृतिक जनसंख्या ग्रोथ थी वह न्यूनतम स्तर पे थी। तो इसी वजह से 1901 से लेकर 1921 का जो ये टाइम पीरियड होता है उसको भारत के जनसंख्या इतिहास में स्थिर अवस्था या इंग्लिश में कहा जाए स्टैग्नेंट फेज कहा जाता है। अगला प्रश्न, भारत के जनसंख्या इतिहास में किन दशकों को जनसंख्या विस्फोट, ये ध्यान रखिए जनसंख्या विस्फोट की अवधि कहा जाता है। यह प्रश्न जो है वो कई बार पूछा गया है। तो भारत के जनसंख्या इतिहास में उस दशक को आपको बताना है जिस दशक को जो है जनसंख्या विस्फोट की अवधि कहा जाता है। तो यह टाइम पीरियड है 1951 से लेकर 1981 तक। क्या? 1951 से लेकर 1981 तक। यह वह टाइम पीरियड होता है जब, जब जो जनसंख्या वृद्धि दर होती है वो काफी तीव्र होती है। तो इसी वजह से इस टाइम फेज को जनसंख्या विस्फोट की अवधि कहा जाता है। मानव जनसंख्या वितरण और घनत्व के प्रतिरूप मतलब पैटर्न के अध्ययन को कहा जाता है। तो आपको बताना है कि मानव जनसंख्या वितरण और घनत्व के प्रतिरूप मतलब कि पैटर्न के अध्ययन को क्या कहा जाता है। तो यह कहलाता है डेमोग्राफी। क्या कहलाएगा? डेमोग्राफी। तो डेमोग्राफी या जनसांख्यिकी इसको जो है हिंदी में बोलते हैं। तो मानव जनसंख्या के वितरण और घनत्व के पैटर्न के अध्ययन को क्या बोलते हैं? डेमोग्राफी। निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रभावी जन्म नियंत्रण विधि है? तो आपको इफेक्टिव बर्थ कंट्रोल आपको तरीका बताना है। तो दिए गए ऑप्शन में क्या है? ऑस्टियोपोरोसिस, ये तो हड्डियों से संबंधित है। एटॉमिक केराटोसिस, ये भी गलत है। वैसेक्टोमी, नसबंदी, ठीक है। तो यहाँ पे जो सही उत्तर है वो है ऑप्शन नंबर सी, नसबंदी। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश में लिंगानुपात, लिंगानुपात मतलब सेक्स रेशियो, महिला प्रति हजार पुरुष सबसे अधिक था? तो आपको उस केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताना है 2011 की जनगणना के अनुसार जहां पे सेक्स रेशियो सबसे अधिक था। तो दिए गए ऑप्शन में आपका सही उत्तर क्या है? ऑप्शन नंबर डी, पुडुचेरी। तो 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के राज्यों में अगर राज्यों की बात किया जाए तो केरल प्रथम स्थान पे था, जहां पे सेक्स रेशियो एक हजार चौरासी था। वहीं पे सबसे कम, सबसे कम सेक्स रेशियो वाला राज्य हरियाणा था, जहां पे सेक्स रेशियो मात्र आठ सौ आठ सौ उन्यासी, एट हंड्रेड सेवेंटी नाइन ही था। और वहीं पे केंद्र शासित प्रदेश की बात की जाए तो पुडुचेरी में, पुडुचेरी में एक हज़ार सैंतीस था, ठीक है, एक हज़ार सैंतीस। और सबसे कम जो था वो दमन दीव में था, ठीक, सबसे कम दमन दीव में मात्र 618। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या घनत्व कितना था? यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है भारत का पॉपुलेशन डेंसिटी। यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी, तीन सौ बयासी परसेंट पर स्क्वायर किलोमीटर। देखिए जो जन घनत्व होता है या जो जनसंख्या घनत्व होता है, कितने व्यक्ति जो है एक स्क्वायर किलोमीटर एरिया में रहते हैं वह उस क्षेत्र का जन घनत्व कहलाता है। तो भारत का 2011 की जनगणना के अनुसार जन घनत्व है तीन सौ बयासी व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर, ऑप्शन सी। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व सबसे अधिक है? यहाँ पे आपको बताना है कि वह कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जहाँ का पॉपुलेशन डेंसिटी सबसे अधिक है और 2011 की जनगणना के अनुसार। तो यह प्रदेश है ऑप्शन डी दिल्ली। जी हाँ, दिल्ली। दिल्ली में जनसंख्या घनत्व 2011 की जनगणना के अनुसार नौ हज़ार दो सौ, नौ हज़ार दो सौ अंठावन व्यक्ति पर स्क्वायर किलोमीटर है, ठीक। राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण जिसको एन एफ एच एस बोला जाता है, मतलब कि नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 4 के अनुसार भारत के कुल प्रजनन दर कितनी है? तो आपको एन एफ एच एस 4 के अनुसार जो है भारत के कुल प्रजनन दर बतानी है। तो यह रेट है 2.2। अब तो जो है एन एफ एच एस 5 की भी रिपोर्ट आ गई है जिसके अनुसार, जिसके अनुसार जो, अ, भारत में जो प्रजनन दर है वो 2 से भी कम हो गई है। और अब तक जो है वो 5 N F H S report जो है वो आ चुकी है। जो पहली N F H S report थी, ध्यान दीजिए N F H S report जो पहली थी फर्स्ट, वो आई थी उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में। कब? उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में, ठीक है। दूसरी जो आई थी एन एफ एच एस सेकेंड जो रिपोर्ट थी वह, अ, उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में, ठीक है। और एन एफ एच एस जो तीसरी रिपोर्ट आती है वो दो हज़ार पाँच, दो हज़ार पाँच। किसी व्यक्ति के एक देश से दूसरे देश में जाकर रहने की क्रिया को कहा जाता है, ठीक। आपको बताना है कि किसी व्यक्ति के एक देश से दूसरे देश में जाकर रहने की क्रिया क्या कहलाती है? यह कहलाता है ई माइग्रेशन। क्या कहलाता है? अप्रवासन, ई माइग्रेशन। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में किस जिले में सबसे अधिक जनसंख्या घनत्व है? तो आपको बताना है उस जिले का नाम जिसमें जनसंख्या घनत्व जो है वो सबसे अधिक है। तो ये है नॉर्थ ईस्ट दिल्ली, ठीक है। उत्तर पूर्व दिल्ली में जो जनघनत्व वो सबसे ज़्यादा है, ठीक। और यहाँ का जो जनघनत्व है 36,155 है। क्या? 36,155।
भारत का पहला नगर निगम कब स्थापित किया गया था? तो भारत का पहला नगर निगम स्थापित किया गया था मद्रास में, और आपको यहाँ पे बताना है वर्ष, तो ये 1688 में। तो ऑप्शन नंबर ए जो है वो सही उत्तर है। 1688 में मद्रास जो है, मद्रास जो आज की डेट का चेन्नई है, वह जो है भारत का पहला नगर निगम के रूप में स्थापित किया गया था। 2011 की जनगणना के अनुसार कौन से केंद्र शासित प्रदेश का जनसंख्या घनत्व तो भारत में सबसे कम है? आपको उस केंद्र शासित प्रदेश का नाम बताना है जहां पे जनसंख्या घनत्व जो है वो सबसे कम है। तो दिए गए ऑप्शन आपका सही उत्तर है ऑप्शन ए अंडमान और निकोबार, जहां पे मात्र 46, ठीक 46% मतलब व्यक्ति जो है पर स्क्वायर किलोमीटर में रहते हैं। भारत में लिंग अनुपात को प्रति पुरुषों पर महिलाओं की संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है। ठीक है, तो आपको बताना है कि कितने, आ, कितनी महिलाओं को जो है, मतलब भारत में जो लिंग अनुपात है प्रति पुरुष पर कितनी महिलाओं की संख्या के रूप में परिभाषित किया जाता है। ठीक, तो ये है 1000, क्या 1000, ऑप्शन ए। एक लाख से ज्यादा की जनसंख्या लेकिन, लेकिन 10 लाख, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस लाख दस लाख, दस लाख से कम जनसंख्या के शहर का प्रशासन करने वाली शहरी स्थानीय निकाय कौन सी है? तो एक लाख से ज़्यादा जनसंख्या हो लेकिन 10 लाख से कम हो, तो इस तरीके की जो शहर है उसको, उसको एडमिनिस्ट्रेट करने वाली बॉडी का नाम बता रहे हैं। ठीक है, तो यह कहलाती है नगर पालिका। क्या कहलाती है? नगर पालिका, ऑप्शन नंबर बी। घोष वाक्य हमारी जनगणना हमारा भविष्य निम्नलिखित में से किस वर्ष में की गई जनगणना का घोष वाक्य था? ठीक है, तो आपको बताना है वह वर्ष, ठीक, जब, जब हमारी सेंसस का जो घोष वाक्य है वो हमारी जनगणना हमारा भविष्य था। ठीक है, तो यह जनगणना थी 2011 की। क्या? 2011 की। तो 2011 की जनगणना का जो घोष वाक्य था वो था, वो था हमारी जनगणना हमारा भविष्य। तो यहाँ पे सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर डी। यह वीडियो आपको कैसा लगा, जैसा भी लगा हो आप अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स में जरूर दें। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।